Hello everyone, you are welcome to class. और आज हम बात करने वाले हैं जो करंट्स होते हैं, ओशन करंट्स, उनके बारे में, महासागरीय जलधाराएं जिन्हें कहते हैं हिंदी में। तो महासागरीय जलधाराएं महासागरों में नदियों के समान होते हैं और एक निश्चित दिशा में गति करती हैं। जलधाराएं महासागर में अपनी स्थिति के अनुसार गर्म या ठंडी हो सकती हैं। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन आता है वो ये पूछा जाता है कि जो कौन सी गर्म जलधाराएं हैं और कौन सी ठंडी जलधाराएं हैं। दोनों तरीके से मैं आप लोगों को याद करवाऊंगा। पहले आप लोग डिटेल में इन्हें पढ़ लीजिए, फिर उसके बाद हम इसे पिक्चराइजेशन से या मैप के जरिए करने की कोशिश करेंगे। ये जलधाराएं अपने साथ एक बड़ी मात्रा में जल प्रवाह करती हैं और जिससे निकट पड़ने वाले स्थानों में वातावरण पर प्रभाव पड़ता है। तो जब भी कोई, अगर हम वर्ल्ड के मैप में भी अभी देखने वाले हैं कि किस तरह से कहाँ पर क्या प्रभाव पड़ेगा और कौन सी जलधारा क्यों ठंडी होती है और क्यों गर्म होती है। महासागरीय जलधाराओं के बनने के तीन प्रमुख कारण हैं। जो आपके ओशन करंट्स होते हैं उनके तीन तरीके या हम कहें कि तीन तरह की चीज़ें उन पर इम्पैक्ट डालती हैं, इफ़ेक्ट डालती हैं। तो पहली चीज़ है पृथ्वी का घूर्णन, जो रेवोल्यूशन होता है पृथ्वी का। तो रेवोल्यूशन अगर हम सिंपल सा आप एक चीज़ समझ लीजिए, किसी चीज़ को अगर हम घुमाते हैं, ठीक है, तो अगर उस पर कोई द्रव रखा हुआ है तो वो कहीं ना कहीं हिलेगा, ठीक है। अगर आप किसी लोटे के अंदर क्या करेंगे, पानी रखेंगे और उस चीज़ को धीरे से लोटे को हिलाएंगे या लोटे को घुमाएंगे तो आप लोगों को पता चलेगा कि जो पानी है वो इस तरह से घूमना शुरू कर देता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि जब यहाँ पर आप लोगों को याद रखना है पूर्व से पश्चिम में कहाँ पर पृथ्वी क्या है, पश्चिम से पूर्व की ओर गति करती है, ठीक है, वेस्ट से ईस्ट की तरफ को चलती है। तो जो महासागरीय धारा होगी वो ठीक उल्टा उल्टी चलनी शुरू हो जाएगी, क्योंकि इधर को पृथ्वी घूम रही है तो इधर को क्या होगा, आप लोगों की धाराएं वापस को चलने लगेंगी। अब यहाँ पर बीच में जो हम लोगों ने देखा था, इक्वेटर देखा था पहले, तो इक्वेटर के बीच में हमने 10 डिग्री और 10 डिग्री, अगर हम इस डिस्टेंस की बात करें तो यहाँ पे एक चीज़ होती है कोरियोलिस बल। कोरियोलिस फोर्स जो होती है वो, क्योंकि साइंटिस्ट का नाम ही कोरियोलिस था तो इसलिए उसे कोरियोलिस, और जिसने इसे फाइंड आउट किया था उसका नाम कोरियोलिस था, कि उसने ये फाइंड आउट किया कि जो पृथ्वी है वो क्या करती है, घूमती है, इसकी वजह से एक फोर्स लगता है, उस फोर्स को ही उन्होंने कोरियोलिस बल कहा था या फोर्स कहा था। तो यहाँ पर आप लोगों को ध्यान रखना है कि जो कोरियोलिस फोर्स है वो किसके बीच में काम कर रही है, जो इक्वेटर है उसमें जो 10 डिग्री है और यहाँ पे आप लोगों का नीचे 10 डिग्री है, इनके बीच में क्या करती है, काम करती है। और इसी की वजह से जो आपका ईस्टर्न हेमिस्फेयर है, ईस्टर्न हेमिस्फेयर है और वेस्टर्न है, तो दोनों में क्या होता है, ईस्टर्न में ये दाईं ओर चलता है और वेस्टर्न में ये बाईं ओर मुड़ जाती है। तो आप लोगों को ध्यान रखना है ये चीज़ कि ईस्ट में तो क्या हो रहा है, दाईं ओर, और जो वेस्ट है उसमें बाईं ओर ये धाराएं चलती हैं। अभी हम इसे पिक्चराइजेशन में अच्छे से देखेंगे। दूसरी चीज़ है समुद्री हवाओं के कारण। एक चीज़ मैं आप लोगों को इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूं कि जैसे आ, हम लोग ये सारी चीज़ें डिस्कशन कर रहे हैं, कई बार आप लोगों को लगता होगा कि बहुत ज़्यादा हमें डीप में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आपकी किसी कहीं कहीं पे जो टॉपिक मैं आप लोगों को डीप में समझाने की कोशिश करता हूँ तो उसे समझने की कोशिश कीजिए, क्योंकि उसका जब तक बेस नहीं बनेगा तब तक फैक्ट आपको याद नहीं होंगे। कुछ चीज़ें हैं वो डायरेक्टली आप लोगों को फैक्ट से याद हो जाती हैं, उन्हें डायरेक्टली फैक्ट से हम लोग समझ लेंगे। तो समुद्री हवाओं के कारण अगर समुद्री हवाएं चलती हैं तो आप लोग मान सकते हैं कि जो समुद्र है उसके ऊपर क्या होती है, ऊपरी सतह में जब हवाएं चलनी शुरू होती है, जिस भी डायरेक्शन में चल रही होंगी, तो वाटर को क्या करेंगे, उस तरफ को खींच लेंगी, क्योंकि ये जो हवा है ये बहुत ज़्यादा इसका प्रेशर होता है। तो आगे क्या होता है, तापमान में भिन्नता के कारण, मीन्स जो टेम्परेचर है वो अलग अलग डिफरेंस होता है हर जगह पर। तो यहाँ पर होता क्या है कि जो आपके पोल्स हैं, ठीक है, पृथ्वी के ऊपर नॉर्थ एंड साउथ, ठीक है, तो नॉर्थ एंड साउथ में क्या है, आप लोगों की बर्फ़ है। अब जो बर्फ़ है वो पिघलते हुए क्या होती है, अपनी अंदर की तरफ चलती है, समुद्रों की तरफ, समुद्र की तरफ चलती है। तो तो जब भी एक तरफ से पानी गिरेगा तो दूसरी तरफ को वो चलेगा, तो इससे क्या होता है, एक गति उसमें आ जाती है, मूवमेंट उसमें आ जाता है। अब बात आती है कि कौन-कौन सी जलधाराएं हैं, उनके नाम हम एक बार पढ़ लेते हैं और उन्हें हम लोग देख लेते हैं कि कौन सी गर्म है, कौन सी ठंडी है। बस आप लोगों को अभी फ़िलहाल जो है सिर्फ जो हमारे पास में सीरीज है उसे देखना है। उत्तरी विषुवत जलधारा, ये आपकी प्रशांत महासागर में चलती है। प्रशांत महासागर आप लोगों ने देखा ही होगा कि जो हमारे वर्ल्ड का मैप है, ठीक है, उसमें आप लोगों का इधर आप लोगों का प्रशांत महासागर है और इस इस साइड को आपका प्रशांत महासागर है। दोनों क्योंकि जुड़ा हुआ है, क्योंकि गोल हिस्सा है तो इसलिए यहाँ से पूरा ये इस तरफ को जुड़ा हुआ है। तो प्रशांत महासागर आपको दोनों तरफ देखने को मिलेगी। अब ये है आपकी ईस्ट इक्वेटोरियल करंट, अगर हम इसको ट्रांसलेट करें इंग्लिश में। दूसरा आपका क्यूरोशियो जलधारा, ये भी आपकी प्रशांत महासागर में है, ये आप लोगों की गर्म जलधारा है। नेक्स्ट देखते हैं, ये जो मैप है ये मैं आप लोगों को अभी क्लियर करवाऊंगा कि इसमें आप लोगों को चीज़ें कैसे याद करनी है। नेक्स्ट आपका उत्तरी प्रशांत जल प्रवाह, तो ये है आपका प्रशांत महासागर की ही अभी चल रही है ये सारी, तो ये भी आपकी गर्म है, गर्म है, ठीक है। अलास्का क्या है, गर्म है। नीचे अगर आते हैं तो एल नीनो जो है वो भी आप लोगों की क्या है, गर्म जलधारा में आती है। दक्षिण वेस्ट इक्वेटोरियल जो है वो क्या है आपकी, वो भी आपकी गर्म है। उसके बाद आती है कि पूर्वी ऑस्ट्रेलिया जलधारा, तो ऑस्ट्रेलिया आप लोगों को पता है प्रशांत महासागर में नीचे आप लोगों को पता होना चाहिए, तो वहाँ पे आप लोगों ने मैप में देखा होगा, तो ये भी आपकी गर्म जलधारा है। कुछ कुछ आप लोगों को अगर आपने पिछला जो मैप है वो देख लिया होगा तो आप पिक्चराइजेशन कर सकते हैं कौन सी चीज़ें कहाँ पर हैं। अब बात आती है आपकी जो क्यूराइल है, क्यूराइल आपकी ठंडी है। कैलिफोर्निया जो है वो भी ठंडी है, आ, ये अभी आपकी प्रशांत महासागर में ही चल रही है। हम्बोल्ट या पेरू की जलधारा जिसे कहा जाता है, ये आपकी ठंडी जलधारा है। तो कैलिफोर्निया, हम्बोल्ट ये हो गया। अब आप लोगों को एक तरीका मैं आप लोगों को बता दूं कि आपको सभी जल जलधाराएं याद करने की ज़रूरत नहीं है। आप जो गर्म है उनको याद कर लीजिए और या जो ठंडी है उनको याद कर लीजिए। जो बच गई वो आपकी गर्म या ठंडी होंगी, तो आपका लगभग फिफ्टी परसेंट काम तो ऐसा ही हो जाएगा, ठीक है। तो आप लोगों को लिस्ट आपके पास है, आप लोग याद कर सकते हैं। उसके बाद आती है आपकी उत्तरी जो विश्व जलधारा है वो आपकी गर्म जलधारा है, ऊपर हम लोग देख चुके हैं। एंटलीज जलधारा क्या है, आपकी गर्म है। उसके बाद आते हैं आपकी गल्फ, गल्फ क्या है आप लोगों की गर्म जलधारा है। फ्लोरिडा की जलधारा ये अटलांटिक में आप लोगों का अटलांटिक जो है वो बीच में महासागर पड़ता है, इसे अंध महासागर भी कहते हैं। तो गल्फ और फ्लोरिडा दोनों क्या है आप लोगों की गर्म जलधाराएं हैं। दक्षिण विषुवत जलधारा हम ऊपर पढ़ चुके हैं जो अटलांटिक वाली, ठीक है। एक तो आप लोगों के नीचे अगर आप देखेंगे इस साइड को तो ये तो हो गया आपका प्रशांत, यहाँ नीचे आप अटलांटिक जो बीच में है आप लोगों का उसमें आप लोग देखेंगे तो वो क्या है आप लोगों की गर्म जलधारा है। आते हैं ब्राज़ील की जलधारा, तो ब्राज़ील जलधारा में क्या है आप लोगों का ये गर्म गर्म है। इरमिंजर जलधारा ये आपको गर्म है और लेब्राडोर आपकी ठंडी जलधारा है। बेंगुएला जलधारा ये आपकी ठंडी है, कनारी जलधारा भी ठंडी है। फॉकलैंड जलधारा ये देख लीजिए आप लोग जो महासागर हैं, अटलांटिक महासागर है, इसीलिए मैंने आप लोगों को जो महासागर थे चीज़ें थी वो पहले बता दी थी। फॉकलैंड कहाँ पे है, ठंडी है, आ, कैसी है वो आप लोगों की ठंडी है। दक्षिण विषुवत जलधारा आप लोगों की गर्म जलधारा है, ये ऑलरेडी मैं आप लोगों को बता चुका हूँ। मोजाम्बिक जलधारा, अब उत्तरी और दक्षिणी जो विश्व जलधारा है वो गर्म जलधारा है, ये आप लोगों को पता चल गया होगा। मोजाम्बिक ये आप लोगों की गर्म जलधारा है। इसे आप लोग सीधे सीधे ये कर सकते हैं याद रखने के लिए कि जैसे मोजा होता है तो मोजे पहनकर हमें गर्म लगता है तो हम क्या करेंगे, गर्म जलधारा है। अगुलहास, ठीक है, तो इसे आग हास, आग कर दीजिए अगुल से, तो आप लोगों को मोजा अगुल ये आप लोगों को गर्म जलधारा है। तो मैंने आप लोगों को वैसे पहले ही एक शॉर्टकट दे दिया है तैयार करने का या तैयारी करने का तरीका है कि आप या तो गर्म या तो ठंडी जलधाराओं को याद कर लीजिए। लास्ट में पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया जलधारा जो है वो हिंद महासागर में गुजरती है और वो है आपकी ठंडी जलधारा।
सभी महासागरों में महासागरीय जल धाराओं की दिशा दिशा जो है वो कोरियोलिस बल के कारण होती है। कोरियोलिस जल के बल का मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ कि जो पृथ्वी अपनी रोटेट होती है जगह पर, उसकी वजह से क्या होता है, उल्टा एक बल लगता है जिसकी वजह से जो जल धाराएँ हैं वो बहनी शुरू हो जाती हैं। जो हवाएँ हैं वो बह जाती है तो जल धाराएँ क्या हो जाती है, उसी तरफ को चलनी शुरू हो जाती है। तो एक तो कोरियोलिस बल हो गया, ऊपर हम बात कर चुके हैं। और दूसरी चीज़ हमने जो विषुवत रेखा के निकट जो है महाद्वीपीय पश्चिमी तटों पर ठंडी और पूर्वी तटों पर गर्म जलधाराएं प्रवाहित होती है। तो जो विषुवत रेखा है उसके अगर आप देखेंगे पश्चिम तटों पर और पूर्वी तटों पर, तो दो तट हो गए, एक हो गया आपका पश्चिम और एक हो गया आपका पूर्वी, ठीक है, वेस्ट हो गया और ईस्ट हो गया। तो ईस्ट में कैसी होती हैं, गर्म होती हैं, और जो वेस्ट होती हैं उनमें ठंडी होती है। जहाँ पर दो जलधाराएं मिलती हैं उस जगह पर एक घास उगती है, उसे प्लैंकटन नाम से कहा जाता है। और इसे क्योंकि मछलियाँ वगैरह खाती हैं इसलिए वहाँ पे जो मत्स्य उद्योग है वो बढ़ता है। नेक्स्ट है आप लोगों का जो गल्फ स्ट्रीम है, गल्फ स्ट्रीम गल्फ स्ट्रीम जो कर, करंट है वो विश्व की सबसे तेज़ है, सबसे फास्ट करंट है, जो कि फ्लोरिडा जलधारा और एंटलीज जलधारा के मिलने से बनती है। दो मिलती है, फ्लोरिडा और एंटलीज। उत्तरी अटलांटिक महासागर में चार जलधाराओं के बीच शांत जल को सरगसो सी भी कहा जाता है। तो आपने देखा होगा उत्तरी जो इस तरफ को आपको अमेरिका है और यहाँ पे आप लोगों का क्या है, अफ्रीका है, ठीक है, ये अमेरिका है वो हो गया आपका। तो यहाँ पर आप लोगों को क्या है कि उत्तरी, ये तो आपका दक्षिणी हो गया, दक्षिणी अटलांटिक हो गया, ऊपर चलेंगे आप तो उत्तरी अटलांटिक हो गया। तो जो उत्तरी अटलांटिक है वहाँ पे चार जल धाराएं क्या होती हैं, मिलती हैं यहाँ पर कहीं पर, तो उसी को हम सरगसो सी भी कहते हैं। सरगसो सी कहाँ पर है वो मैं आप लोगों को पिक्चर जो फोटो है ऊपर उसमें भी बताऊंगा। तो सरगसो सी कहा जाता है। क्यूरिशियो जलधारा को जापान की काली धारा के नाम से जाना जाता है। क्यूरिशियो और काली धारा, ठीक है, ये जापान की काली धारा के नाम से जाना जाता है। अब चलते हैं ऊपर, हम अब देखने वाले हैं कि जो हमारे पास में क्या है मैप है, उसके उसमें हम चीज़ों को एक बार लोकेट कर लेते हैं, चीज़ों को समझ लेते हैं यहाँ पर। तो अब आप यहाँ से अगर आप देखेंगे कि चीज़ों को, तो आप लोगों को नाम इजीली याद हो जाएंगे कि जैसे ब्राज़ील की धारा यहाँ पर है, फॉकलैंड की धारा यहाँ पर है, और जो हम्बोल्ट या पेरू की धारा या करंट यहाँ पर है, कैलिफोर्निया की यहाँ पर है। जो हम बात कर रहे थे सरगसो सी, तो सरगसो सी का जो एरिया है वो यहाँ पर है आप लोगों का, ठीक है। अब उसके अलावा क्या है आप लोगों का उत्तर प्रशांत यहाँ पर हो गया आप लोगों का, और जो विषुवत रेखा है या इक्वेटो इक्वेटर है आप लोगों का, तो वो ये है आप लोगों का, ठीक है। तो जो इक्वेटर के नज़दीक में जितनी भी धाराएं होंगी वो लगभग आप लोगों की गर्म जल धाराएं होती हैं। अगर आप इसको थोड़ा सा यहाँ से जूम करके देखेंगे नीचे तो आप लोगों को ये समझ में आ जाएंगे जो जो उष्ण मीन्स गर्म और शीत मीन्स ठंडी जो जलधाराएं हैं, समुद्री जलधाराएं हैं, उन्हें आप लोग देख सकते हैं इस तरह से। तो अब आप लोगों को क्या करना है कि यहाँ पे आप लोग आंखें बंद करके प्रैक्टिस कर सकते हैं चीज़ें। जैसे गिनी की जलधारा यहाँ पर है आप लोगों का, बेंगुलिया की क्या है, तो आपको देखना है कि ये रेड है आप लोगों की, ठीक है। जो रेड वाली हैं वो आप लोगों की गर्म है और जो आप लोगों की ब्लैक है वो आप लोगों की ठंडी जलधारा है। जैसे आप हम्बोल्ट की जलधारा आप देख रहे हैं तो ये ऊपर की तरफ क्या है, रेड जा रही है, तो ये आप लोगों की गर्म है। तो यहाँ से आप लोग नीचे देखेंगे तो ये भी आप लोगों की क्या है, पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया की जलधारा हो गया और पश्चिमी अपोहा हो गया, तो ये जितनी जा रही हैं ये आप लोगों की गर्म जलधाराएं हैं। बाकी जो मेन मेन हैं जो पूछी जाती हैं वो आपकी लेब्राडोर की हो गई, कैलिफोर्निया की हो गई, बेंगुएला की हो गई, अगुलहास हो गया, ब्राज़ील हो गया, फॉकलैंड और हम्बोल्ट की जलधारा। इतनी चीज़ें आप लोगों की क्या की जाती हैं, यूजुअली पूछी जाती हैं और इनके बारे में पूछा जाता है कि ये कौन सी हैं, गर्म है या ठंडी हैं। तो शॉर्टकट ऑलरेडी मैं आप लोगों को बता चुका हूँ कि एक को याद कर लीजिए, कोई भी, या तो गर्म याद कर लीजिए या ठंडी याद कर लीजिए। तो अगर आप पाँच मिनट इसे पिक्चराइजेशन करने में टाइम स्पेंड करते हैं तो आपको चीज़ें ऑलरेडी याद हो जाएंगी कि कौन सी कहाँ को जा रही है, किस तरफ को उसकी दिशा है। और अगर आप कलर देखते हैं तो आप लोगों को जल्दी चीज़ें याद हो जाएंगी। तो इसी के साथ ये चैप्टर यहीं पर ख़त्म करते हैं, मिलते हैं अगले चैप्टर में।